नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel पे। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो CTET के फॉर्म्स आज ही देखिए आप सभी के लिए ओपन हुए हैं एप्लीकेशन फॉर्म, तो उनके लिए स्टेप बाय स्टेप आपको किस प्रकार से अप्लाई करना है, स्टार्टिंग टू एंड, बिल्कुल डीप में मैं आपको यहाँ पे उसके बारे में बताऊंगी। इन स्टेप्स को फॉलो ज़रूर करिए और हर एक स्टेप को बहुत सावधानी से भरें, क्योंकि अधिकतर बार ये देखा गया है स्टूडेंट्स कुछ ना कुछ गलती कर देते हैं और उसकी वजह से जो अंत में आपको मार्कशीट मिलती है यदि CTET क्वालिफाई हो जाता है तो उसमें बहुत प्रभाव पड़ता है। तो देखिए ये है CTET की Official वेबसाइट ctet.nic.in, ठीक है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा डायरेक्ट, वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं आप सभी। अब यहाँ पे आप आते हैं तो आपको दिखेगा एक ऑप्शन जो कि कुछ इस प्रकार से है, अप्लाई फॉर CTET दिसंबर 2022। इस पे आपको करना है क्लिक कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे एक रेड कलर का लिंक आप देख सकते हैं। अब आपको क्लिक करना है इस रेड कलर के लिंक पर, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। अब ये आपको बोलेगा कि ये पेज आपको दूसरे पेज पर लेकर जा रहा है, तो क्या आप उसकी अनुमति देते हैं, तो ओके कर दीजिए। इस पे ओके करेंगे आप तो आपका नेक्स्ट पेज जो है वो ओपन होगा कुछ इस प्रकार से। एक बार में ना हो तो दूसरी बार प्रयास करें जिस प्रकार से मैंने किया है। अब यहाँ पे ये ओल्डर कुछ डिटेल्स है क्योंकि पहले भी हमने CTET का फॉर्म काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए भरा हुआ है, तो ये हटा दिया मैंने। अब ये आ गया CTET दिसंबर 2022। अभी कोई एप्लीकेशन और पासवर्ड नहीं है क्योंकि आप पहली बार आए हैं, तो यहाँ पे आप जाएंगे न्यू रजिस्ट्रेशन पे। न्यू रजिस्ट्रेशन पे आप जाते हैं, यहाँ डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है। मैं आप सभी को एक चीज़ सजेस्ट करूँगी कि यहाँ पे एक बार जो है आप सभी रीड कर लें, ठीक है, इसको अच्छे से पढ़ लें एक बार। ये सारी डिटेल्स हैं, आपको फ़ीस कैसे पे करनी है, कितनी पे करनी है और सावधानी से भरिए, स्टेप किस प्रकार से हैं, ठीक है। ये ऑलरेडी मैंने रीड कर लिया है तो मैं आपको सीधा प्रैक्टिकली इसको फिल करके दिखाती हूँ। टिक कर दें और यहाँ पे प्रोसीड कर दें आगे। कैंडिडेट नेम में अपना नाम डालें, मैं अपनी डिटेल्स डालती हूँ यहाँ पे कुछ इस प्रकार से। अपना फुल नाम डाला आपने, कैप्स में डालें, मतलब बड़ी ABCD में, ठीक है।
यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आप अपनी डाल सकते हैं जो भी है। आ, मैं रैंडमली डाल रही हूँ तो कुछ इस प्रकार से, लाइक मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ 1999 डाल दी है, करेक्ट मैं बताना नहीं चाहूँगी इस वजह से। जेंडर आपने डाला और यहाँ पर कोई भी जो आपको लगे, जिस प्रकार से मैं ड्राइविंग लाइसेंस को क्लिक कर देती हूँ और यहाँ पे आप अपने ड्राइविंग लाइसेंस का जो भी नंबर है वो मेंशन करेंगे या कोई और डिटेल। आधार कार्ड भी आप यहाँ पे जो है यूज़ कर सकते हैं। वोटर आईडी है, पासपोर्ट है, bank passport with photograph, ration card with photograph या आधार कार्ड यूज़ करना है तो यहाँ पे क्लिक कर दें, ठीक है, और आधार नंबर डाल दीजिए। फिर यहाँ पे प्रीमाइसेस नंबर, जैसे कि मैंने डाल दिया मेरा हाउस नंबर, ठीक है, एंड सब लोकेलिटी ऑप्शनल है, इंडिया स्टेट अपना जो है, जैसे मैं यहाँ पे हरियाणा सेलेक्ट कर रही हूँ। डिस्ट्रिक्ट आपकी कौन सी है वो आपको सेलेक्ट करना है, तो रोहतक मैंने सेलेक्ट किया है। अब यहाँ पे आपको अपना पिन कोड मेंशन करना है, ठीक है, पिन कोड भी मेंशन कर देते हैं कुछ इस प्रकार से। ये है 124001। ईमेल आईडी जो भी आपकी है आप वो डाल सकते हैं। मैं अपने चैनल की ईमेल आईडी यहाँ पे डाल रही हूँ, at the rate Gmail dot com, ठीक है। कंफर्म करना है ईमेल एड्रेस जो आपका है। अगर कॉपी पेस्ट हो रहा है तो डायरेक्टली कर देते हैं, नहीं हो रहा है दोबारा से एंटर करना पड़ेगा क्योंकि ये हमें यहाँ पे शॉर्टकट अपनाने नहीं दे रहा है, ठीक है। कुछ इस प्रकार से नीचे बढ़ेंगे, मोबाइल नंबर डालिए अपना, ये मेरा फ़ोन नंबर, ठीक है। यहाँ पे एक डैश आ गया, इसको हटाएंगे क्योंकि 10 डिजिट्स की ही अनुमति है। दूसरा नंबर भी मैं अपना डाल देती हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर कोई लैंडलाइन नंबर है तो डाल सकते हैं, परमानेंट एड्रेस सेम है तो इस प्रकार से टिक लगा दीजिए। अगर आप कहीं और रहते हैं और परमानेंट एड्रेस अलग है तो उसको दोबारा से फिल करिएगा। पासवर्ड जो भी आप चूज़ करना चाहें, मैं अपना पासवर्ड यहाँ पे रख लेती हूँ, रोहतक, आर कैपिटल रख लिया मैंने, रोहतक वन वन चार बार वन हो गया, ठीक है, और एक एट द रेट हो गया। कंफर्म करेंगे password, Rohtak double one double one at the rate. Question select करना है, लाइक काफ़ी सारे, which is your favourite book, तो जो भी बुक आपकी फेवरेट है उसका नाम आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए। कोई और क्वेश्चन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये सिक्योरिटी पिन है तो इसको यहाँ पे आपको एंटर करना है, पी फाइव फोर सेवन, ठीक है। समझ ना आए तो रिफ्रेश कर लीजिए, दोबारा जो आएगा उसको एंटर करिए, गलत मत डालिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन को डेफिनेटली हम क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे इसने मुझे मेरी गलती बता दी है कि आपको सेम फ़ोन नंबर जो है वो कंफर्म करना था, ना कि अलग डालना था। तो इस प्रकार से अब ये डिटेल सही है, तो यहाँ पे अब मैं सबमिट करूँ उससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन मुझे दोबारा डालनी पड़ेगी, जो कि है पासवर्ड, जो मुझे याद है मैंने रखा है Rohtak double one double one at the rate. तो मैं दोबारा डाल रही हूँ वही सारी डिटेल्स। अब देखिए आपकी जब सभी डिटेल्स आपने डाल दी हैं तो यहाँ पे ये एक बार आपको रिव्यू करने के तो देखिए आप सेकंड पेज पे आ जाते हैं और ये आपको अब कंफर्म करने को बोलता है अपनी सभी डिटेल्स जो भी आप फिल कर रहे हैं। यहाँ पे आपकी माता का नाम सही है, आपका नाम सही है, पापा का नाम सही है, mobile number, date of birth, email ID, gender, address, तो ये सब पे टिक लगाना है और प्रॉपरली इसको ऊपर नीचे करके देख लीजिए। फिर I agree पे टिक करिए और सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे क्लिक करिए, येस करिए। इसके बाद जो मोबाइल नंबर आपने दिया है उस पे आपको मिलेगा एक ओटीपी जो कि आपको यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी आने में अधिक अधिकतम टाइम जो लग सकता है वो थर्टी सेकेंड्स का है, ठीक है। कभी अगर वेबसाइट पे कोई प्रॉब्लम हो तो मे बी एक मिनट का वक्त लग जाए, अदरवाइज़ मेरा जो ओटीपी है जैसे ही मैंने क्लिक किया within two to three seconds मेरे पास आ गया है। तो two eight seven nine eight one ये है मेरा ओटीपी जो मैंने एंटर किया, सबमिट रजिस्ट्रेशन पे किया। मुझे नहीं सेव करनी है इस, अगर आपका अपना पर्सनल लैपटॉप है, कंप्यूटर है तो सेव कर दीजिए, वरना डिटेल्स को सेव नहीं करिएगा। अब यहाँ पे पहला स्टेप मेरा कंप्लीट हो गया है, एप्लीकेशन फॉर्म और फ़ी पेमेंट मेरा बचा है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर। उससे पहले ये अपना एप्लीकेशन नंबर जो है आपकी ईमेल पे भी आ गया है, मोबाइल पे भी, पर फिर भी इसको कहीं पे लिख कर ज़रूर रख लीजिए। इसके बाद कंप्लीट एप्लीकेशन पे क्लिक करिए, पर्सनल डिटेल पे क्लिक करिए और इस प्रकार से यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल डालिए। Nationality Indian, category general, PWD no, employment status employed as teacher, security pin ये मैं अपनी डाल रही हूँ, अगर आप एम्प्लॉयड हैं तो डालें, अदरवाइज़ नॉन एम्प्लॉयड। ये यहाँ पे डाला, save and next and yes. Applying for, अगर केवल एक लेवल के लिए देना है, वन टू फाइव क्लास के लिए तो इस पर क्लिक करिए, दोनों पेपर के लिए देना है तो इस, सिर्फ पेपर टू के लिए देना है, सिक्स टू एट इस पे, दोनों के लिए देना है तो लास्ट पे। तो पहली लैंग्वेज आप कौन सी रखना चाहते हैं, जिन भाषाओं में आप निपुण हो और आपने सही प्रकार से पढ़ी हो उन्हीं को चुने, ठीक है, गलत भाषा का चयन ना करें, ठीक है। Minimum qualification for class one to five आपके पास क्या है, यदि आपने बीएड किया है, ठीक है, आपको अपने ऑप्शंस में से जो है उसे ढूंढना है। इन ऑप्शंस में से जैसे post graduation with minimum 55% marks और equivalent grade and passed और appearing in final year of three year integrated BEd और एमएड, या यहाँ पे ग्रेजुएशन है आपकी और पास्ड या अपीयरिंग है आपका बैचलर ऑफ एजुकेशन में, ठीक है, अपीयरिंग भी है तो भी आप भर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पांचवें ऑप्शन पे क्लिक करूँगी, आप अपने हिसाब से देख लें आपका कौन सा ऑप्शन जाएगा। कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करिएगा, अपनी सिचुएशन क्वालिफिकेशन मैं आपको ऑप्शंस बता दूंगी। अब यहाँ पे सिक्स टू एट्थ के लिए graduation and passed appearing in final year, कोई दो ईयर का डिप्लोमा अगर आप कर रहे हैं, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ बीएड है तो यहाँ पे आपका रहेगा ऑप्शन टू। अपीयरिंग स्टूडेंट्स भर सकते हैं, बहुत बार कंफ्यूजन रहता है, ये पढ़ लीजिए।
अब मैथमेटिक्स साइंस का ऑप्शन चाहिए आपको या सोशल साइंस का, माफ़ी चाहूँगी। तो यहाँ पे मेरा सोशल साइंस है तो मैं इस पर क्लिक करूँगी। एंड डिप्लोमा इन एजुकेशन या डिग्री इन एजुकेशन, आप कोई डिप्लोमा दो साल वाला कोर्स कर रहे हैं या आप यहाँ पे कोई डिग्री दो साल एक साल वाला कोई कोर्स कर रहे हैं, वो टिक करना है। तो मैंने डिग्री किया हुआ है तो मैं यहाँ डिग्री पे क्लिक करूँगी और यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डालेंगे इस प्रकार से। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, येस करेंगे। <clears throat> थोड़ा सा लोड होने में ये टाइम लेता है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। ये ना सोचे कि आपके साथ हो रहा है, सभी के साथ है। आप पास्ड हैं या अपीयरिंग हैं वो डालना है। मैं पास्ड हूँ तो पास डालूंगी। एंड कब आपने पास किया था, तो मैंने इसको 2015 में किया था तो मैं वो ईयर डाल देती हूँ। चौदह पंद्रह, I am not confused but ठीक है, रेंडमली हो गया। तो सेलेक्ट करना है education and elementary education and university जो थी इसमें अपना आपको ढूंढना पड़ेगा आपका ऑप्शन कौन सा है। कोई नहीं, इत्मीनान से ढूंढे। अधिकतर स्टूडेंट्स एमडीयू के हैं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी मुझे मिला नहीं, तो मैं आपको एमडीयू ढूंढ के दिखाने की कोशिश करती हूँ। महर्षि सभी मिलेंगे बट थोड़ा सा ऊपर नीचे है तो ढूंढना पड़ जाता है यहाँ पे। इसमें थोड़ी सी दिक्कत है। जैसे एक और देखते हैं सी आर एस यू, अगर ये मिलता है तो। जामिया देखते हैं।
ये आ गया department of education Jamia Islamia. थोड़ा सा आपको देखिए ढूंढना पड़ेगा पर मिल जाएगा। परसेंटेज जो भी आपकी बीएड में रही है, परसेंटेज में रिजल्ट आया था या सीजीपीए में कितने मार्क्स थे, तो लेट सपोज़ आपके 500 में से आपने ऑब्टेन किए हैं 468, परसेंटेज अपने आप आ गई। इंस्टीट्यूट का पिन कोड जो है वो मेंशन करें, मैं रैंडमली डाल रही हूँ। Security pin J N four six three zero. Save and next पे क्लिक करें, येस करें। अब जो फोटोग्राफ है वो आपको चूज़ करनी है टेन टू हंड्रेड, ये ही आपका देखिए प्रॉपरली जो है साइजेस होने चाहिए आपकी, ठीक है। तो इसी फॉर्मेट में जो है आपको अपनी फ़ोटो अपलोड करनी है। तो इसमें थोड़ी सी गलतियां होंगी शुरू में, तो देखते हैं किस प्रकार से करते हैं। मैं डायरेक्टली अपना फ़ोल्डर सेलेक्ट करती हूँ जिसमें है। तो यहाँ पे ये रही फ़ोटो, ओपन करते हैं, देखते हैं लेगा या नहीं। तो इस प्रकार से है, जूम आउट करें थोड़ा सा, ये हो गया, तो डन। अपलोड करें, इसमें फाइनली पता चलेगा आपको कि कोई दिक्कत है या नहीं है। हो गया सक्सेसफुली, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब सिग्नेचर की बारी है, इसी प्रकार से जूम आउट सिग्नेचर पूरा आ जाए ये बहुत ज़रूरी है। देखिए इस प्रकार से कहीं से कटे ना। डन। फिर से अपलोड करके देखते हैं, ये भी सक्सेसफुली हो गया। आप देखिए जो पूरी वेबसाइट है यानी कि वो बहुत अच्छी है, ठीक है। अगर प्रॉब्लम आती है तो आपको ये जो है कट शॉर्ट करना पड़ता है और उसके लिए आप डायरेक्टली स्निप टूल होता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, स्निप टूल का, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट, येस। अब जहाँ पे आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं, जैसे मैं दिल्ली में देना चाहती हूँ, सेंटर न्यू दिल्ली, ठीक है। कितनी ऑक्यूपाइड सीट्स हैं देखिए आप देख सकते हैं, इतनी कैपेसिटी है, ठीक है, इतने बच्चों को दो लाख पैंसठ हज़ार नौ सौ पंद्रह बच्चों को नई दिल्ली में जो है सेंटर वन थर्टी टू है, इतने बच्चों का एग्ज़ाम हो सकता है। Six thirty seven seats already occupied हो गई है, यानी कि अभी तक फर्स्ट डे थोड़ी देर पहले ही फॉर्म स्टार्ट हुए हैं तो इतने स्टूडेंट्स भर चुके हैं, ठीक है। और यहाँ पे E nine K eight six three ये मैंने डाल दिया, सेव एंड नेक्स्ट किया, ओके पे क्लिक किया।
अब ये फाइनल सबमिशन करने को बोलेगा आपको, तो सबसे नीचे आ जाएंगे इस पेज पे। सारी डिटेल्स चेक करने के बाद इन सब पे आपको टिक लगाना है I agree पे और फिर करना है फाइनल सबमिशन। अगर एडिट करना है एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ क्लिक करें। अगर आप ईमेल आईडी को वेरीफाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ क्लिक करना है, ठीक है। एंड then आप यहाँ पे फ़ी पेमेंट के लिए जाओगे। क्योंकि मैंने दोनों के लिए अप्लाई किया है और मैं जनरल कैटेगरी से हूँ तो मेरी फ़ीस है बारह सौ रुपये, ठीक है। ये भी आप देख सकते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पे वेरीफाई करना है, इस पर सिक्योरिटी पिन पे आप क्लिक करेंगे, फिर ओटीपी आएगा, राइट। करते हैं इसको भी सबमिट करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे, जो ओटीपी आया है फिर उसे एंटर करेंगे। तो ये यहाँ पे कुछ इस प्रकार से मेल आया है, आप सभी देख सकते हैं, और मेरा सिक्योरिटी कोड ये है। वापस पेज पे जाएंगे, nine three eight eight three zero है, nine three eight eight three zero, nine three eight eight three zero enter किया, वेरीफाई किया। पंद्रह मिनट तक लग जाते हैं, रीसेंड ना करें, थोड़ा सा इत्मीनान रखें। This code is no longer, एक सेकेंड, फिर से कोड डाला है, वेरीफाई करने की कोशिश करेंगे। इस बार में हो गया है, जिसमें पहले भी सही डाला था इस बार भी सही डाला है, तो हो सकता है कुछ टेक्निकल ग्लिच हो। अब इसके बाद ये सब हो गया है। क्लिक here and अब आपको करनी है पे एग्जामिनेशन फीस। ऑनलाइन पे करेंगे, प्रोसीड फॉर पेमेंट करेंगे, ओके करेंगे। अब यहाँ पे जिस भी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से आपको पेमेंट करनी है उसके लिए क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पे अपनी जो भी डिटेल्स आपको डालनी है, यूपीआई करना है तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये स्कैनर है, इसको आप स्कैन करें और पे कर दें, then ये ऑटोमेटिकली सक्सेसफुली पे पे जो है रिफ्रेश हो जाएगा पोर्टल, राइट। तो मैं यहाँ पे पेमेंट नहीं करना चाहूँगी क्योंकि फ़िलहाल मैं CTET देने के बिल्कुल भी मूड में नहीं हूँ, ऑलरेडी क्लियर है। ये वीडियो सिर्फ आप सभी के लिए ये बताने को था कि CTET के फॉर्म्स के लिए अप्लाई कैसे करें। जैसे ही आप पेमेंट करेंगे आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म प्रिंट करना है, डाउनलोड कर लेना है और बस वहाँ पे आपका काम हो जाता है। और इसके बाद जब भी आप अपना कोई भी स्टेटस देखना चाहेंगे तो उसके लिए आपको क्या करना है, अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था वो यहाँ पे जाएंगे तो एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह जो नंबर है वो एंटर करना है, पासवर्ड एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ है, सिक्योरिटी पिन है और आप अपना स्टेटस वगैरह सब देख सकते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो से किस प्रकार से अपना फॉर्म भरना है उसकी जानकारी मिल गई होगी। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, कोई चीज़ आपको समझ ना आ रही हो तो उसके लिए कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.